मैं 15 मिनट तक अपनी सासे रोग सकता हूँ सस्क्राइब बटन को चुके तक से घंटा दबा सकता हूँ टिंसर नहीं ले निका बना दी है मैंने वीडियो उसको समझना आपका काम है तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं हूफ रधिभू राय, सुध पराटक से हैं ओर एक सडिफार्ट इतिकल है करो आज हम आध zeker हूँ आर इसस्जेम के बारे में जो 색क्राइं को अगर तो चैनल पर नहीं है, उस चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा देना, ताकि हमारी हैकिंग से लेटर सारी वीडियो आपको सबसे पहले मिले, गाईज देखिए जो कम्पूटर है क्यों होता है, वो बहुत सारे सरक्म्टांसेश पर डिपेंड करता है, और आप उसको की लॉगर के थुरू भी हैक कर सकते हैं, आप उसको ट्रोजन के थुरू भी हैक कर सकते हैं, आप उनको मालवेर के थुरू भी हैक कर सकते हैं, या फिर उन पर रैंसम वेर वगरा करके भी उनको वो hack कर सकते हैं अब सारी चीज़ हम लोग डीप में थोड़ी बात करेंगे पहले बात करेंगे ट्रोजन होर्स क्या होता है तो मैंने चैनल पर ट्रोजन होर्स के वारे में एक वीडियो बना रखिया आप उसको जाके देख लिए पूरी अच्छी तरीके समझ में आ जागा ट उसके computer कोई file delete कोई file add या जो भी रिमोटली जो भी चीज़े करना चाहते हो कर सकते हैं दूसरी चीज हमारी आती है वह होती है हमारी की लॉगर क्या होती है की लॉगर बोले तो की का नाम जैसे ही सुन में आता है तो कुछ तो keyword से later होगा तो हाँ भीया यह जो की लॉगर हो 3D का CBB number यह सब record कर लेते हैं और यह password वगरा के लिए तो करके आता है तो basically key logger क्या होता है वो एक software होता है जो की आपके जो भी keyword होते हैं login ID और password के उनको चुरा लेता है हला कि यह जो key logger होते हैं वो hardware के रूप में भी आते हैं बहुत सारे market में ऐसे hardware है जहांके थूँ laptop में लगा की install कर सकते हो अब तीसरा चीज हमारा यह आता है वो है ransomware ransomware क्या होता है ransomware सबसे खतरनाक चीज होता है अगर आप कोई scientist है या फिर कोई आप research कर रहे हैं for example अगर आप कोई bank में accountant है या फिर आपके पास बहुत ही ज़्यादा confidential information है data है और वह आपके लिए बहुत साइट से encrypt कर देता है अब उसको encrypt करनाने के लिए वो कुछ पैसे मांगता है आपको उसको पैसे देने हुई होंगे अगर नहीं देंगे तो आप बहुत ही बड़ा डीमेरिट बन जागा ransomware अब बात करते हैं कि यह सब काम कैसे करते हैं गाई देखिए यह जो भी होते हैं वो एकसी फॉर्म में होते हैं आप एक एक एक्जेक्टिवल फाइल की तरफ होते हैं यह अब फॉर एक्जामपल मैंने आपको एक गेम दिया कि पेंडराई में मैंने गेम दिया लो भाई फास इसमें एक मूवी है और उसके संग जो सेटप दिया उसके पीछे ट्रोजन होता है अगर आप ग्रोजन वहां जाके अक्टिवेट हो जाता है अब वह आपकी डेटा विगरा को उठाके जो भी आपका अटाकर उनके पास सेंड करना शुरू कर देता है तो इससे बचना कैसे है इससे बचने का बस एक ही अच् पेड अटिवारस अगर आप डलवाते हैं तो बहुत अच्छा है क्योंकि एंटिवारस में क्या होता है यो जो भी सारे ट्रोजन है इनके कुछ ब्लूपरिंट्स होते हैं जो मार्केट में आते हैं जैसे ही आते हैं तो भी आपने उनको अपडेट कर लेता है तो अगर आप कर सकते हैं और की जो की है वह प्रेस नहीं होती है तो ऐसे मों कुछ रिकॉर्ड निकरता है लेकिन अगर आप ऑन इसक्रीन करते हो तो वहां पर बस सकते हो बहुत सारे एंटी की लॉगर टूल आते हैं या फिर की डिक्रिप्टर टूल आते हैं जिसका यूज करके अब बात आती है रैंसम वेर से बसने के लिए हमारे पास एंटी वारा होना चाहिए और एक भहुत मोस्ट इंपोर्टन तिंग आपका जो भी मोस्ट इंपोर्टन डेटा होता है उनको आप यह SSD में रख लीजिए फिर हार्डिक्स एक्स्टरनल हार्डिक्स में रखिए जो क्योंकि कम्पूर्टर से ज़्यादा कर लिए जब भी आपको काम लगे उससे कर लीजिए आप लिनिक्स होगा रहा है यूज करते तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा आप ज्यादा ज्यादा कोशिस करें कि जो भी आपके हार्डिक्स होगा रहा है उनको तब कम रहे देना चाहूंगा क्यों कोटके हैं मैक फीशघ लेही सकते हैं तो आपको जो अच्छा लहें कि कि सिक्काल है कि की Key Logger, आपके Ransomware होते ही, यह Backdoor की तरह काम करते हैं, आपके जो computer है उसको पूरी तरह से hack कर सकते हैं, और ऐसे आपका जो sensitive data है, वो चोड़ी हो सकते हैं, आज के जमाने में data सबसे ज़्यादा important होता है, आपकी Google की Drive चोड़ी हो सकते हैं, आपके Google का email चोड़ी हो सकते हैं, Google का computer का robot काम करें, उनके लिए जो आपके computer को order दिया जाएगा, उधर से वो ऐसे order को repeat करेंगे, for example, उसने किसी का DDoS के लिए order दिया, तो भी आपका computer Wi-Fi से connected है, तो वो DDoS कर देगा, किसी website पर ऐसे में फसेंगे आप, तो ऐसे में मिला जो ला कि आपको क्या करना है, एंटी व आपे बहुत सारे exploit, payloads बनाया जा सकता है, जिसके तुरू आपके system का access लिया जाकता है, तो भी अगर आपका pirated है, तो उसको update नहीं कर पाएंगे, इसलिए हम ऐसा एक genuine window यूज़ करिए, या फिर Linux वोगारा पे shift हो जाए, Windows is not active जो लिखता है, वो pirated होता है, पिरे नहीं हो computer जो Windows के completely आप कावम करेंगे अपने Linux में बहुत fast हो जागा, तो मैं recommend करूँ को कि आप Linux पे switch हो जाए, तो यह थी कुछ आज की बात है, जिसमें मैंने discuss की थी, पुरी ransomware, Trojan Keylogger के बारे में, तो आपको hacking से लेटर रोज सारी वीडियो जान दी है, या फिर देखनी है, तो म आज में रोज की तरह इंटरनेट पे be safe, be secure